मीट्रिक प्रणाली में दूरी का आधारभूत मात्रक होता है मीटर। अब एक मीटर कितना होता है इसका अंदाजा देने के लिए मैं उदाहरण लेना चाहूंगा एक इंसान की ऊंचाई का। तो एक बड़े वयस्क की ऊंचाई अंदाजन डेढ़ से दो मीटर के बीच में होती है। और अगर हम ऊंचाई की बात कर रहे हैं तो मैं उदाहरण लेना चाहूंगा दुनिया की सबसे ऊंची इमारत का, जो है बुर्ज खलीफा। तो बुर्ज खलीफा की जो ऊंचाई है वो है 830 मीटर। तो बुर्ज खलीफा की ऊंचाई है 830 मीटर। ये लगभग लगभग हजार मीटर के बराबर ही हो रही है। हजार मीटर जितनी दूरी होती है एक किलोमीटर, जो कि दूरी का एक और मात्रक है। तो मैं यहां पर लिखता हूं दूरी का अगला मात्रक जो कि है एक किलोमीटर। और जैसा कि मैंने अभी बताया तो एक किलोमीटर जो है वो बराबर होता है एक हजार मीटर के। तो एक हजार मीटर होते हैं एक किलोमीटर। तो उदाहरण के तौर पर एक शहर से दूसरे शहर में जाने के लिए अंदाजन पांच से दस किलोमीटर दूरी तय हो जाती है। दूरी के कुछ और मात्रक भी हैं जो मैं यहां लेना चाहता हूं। ये रोजमर्रा के जीवन में इस्तेमाल तो नहीं होते, फिर भी चलो इन्हें मैं यहां लिखता हूं। तो अगला मात्रक मैं यहां ले रहा हूं हेक्टोमीटर। तो एक हेक्टोमीटर जो होता है वो बराबर होता है एक सौ मीटर के। तो एक सौ मीटर होते हैं एक हेक्टोमीटर। तो बुर्ज खलीफा की जो ऊंचाई है 830 मीटर, मैं ये भी कह सकता हूं कि इसकी ऊंचाई है 8.3 हेक्टोमीटर। दूरी का अगला मात्रक है यहां पर डेकामीटर। एक डेकामीटर बराबर होता है 10 मीटर के। तो 10 मीटर बराबर होते हैं एक डेकामीटर के। और इस हिसाब से मैं कह सकता हूं कि बुर्ज खलीफा की जो ऊंचाई है वो है तिरासी डेकामीटर। तो एक मीटर का 10 गुना करें तो हमें मिलता है डेकामीटर। एक डेकामीटर का 10 गुना करें यानी कि एक मीटर का 100 गुना तो हमें मिलता है हेक्टोमीटर। एक हेक्टोमीटर का 10 गुना करें यानी कि एक मीटर का 1000 गुना तो हमें मिलता है एक किलोमीटर। अब चलो मीटर से छोटे मात्रक देखते हैं। तो एक मीटर का दसवां हिस्सा होता है एक डेसीमीटर। तो एक डेसीमीटर जो है वो बराबर होता है एक बटा दस मीटर, या मैं कह सकता हूं कि एक मीटर बराबर होते हैं दस डेसीमीटर के। तो वो मैं यहां लिख देता हूं कि एक मीटर बराबर होते हैं दस डेसीमीटर के।
और अब अगर हम मीटर का सौवां हिस्सा लें तो हमें मिलता है एक सेंटीमीटर। तो एक सेंटीमीटर जो है वो बराबर होता है एक बटा सौ मीटर के। तो मैं कह सकता हूं कि सौ सेंटीमीटर बराबर होते हैं एक मीटर के। तो मैं यहां लिख देता हूं कि एक मीटर बराबर होता है सौ सेंटीमीटर के। और अगर हम एक मीटर का हजारवां हिस्सा लें तो हमें मिलता है एक मिलीमीटर। तो एक मिलीमीटर जो है वो बराबर होता है एक बटा एक हजार मीटर के। तो मैं कह सकता हूं कि एक हजार मिलीमीटर होते हैं एक मीटर। या मैं यहां लिख सकता हूं कि एक मीटर बराबर होते हैं हजार मिलीमीटर के। अब सेंटीमीटर और मिलीमीटर का उदाहरण देने के लिए मैं उदाहरण लेना चाहूंगा रूलर का। तो रूलर में तुमने देखा होगा कि वहां पर एक सेंटीमीटर की दूरी और एक मिलीमीटर की दूरी दी गई होती है। तो ये कुछ मात्रक हैं दूरी के।